Very good morning everyone. POLITICAL SCIENCE का हमारा फर्स्ट चैप्टर हम कर रहे थे पावर शेयरिंग, जिसका हाफ ऑफ द चैप्टर हम अपनी लास्ट वीडियो में कंप्लीट कर चुके हैं और हाफ जो चैप्टर बचा है आज की वीडियो में हम कंप्लीट कर लेंगे। पावर शेयरिंग का टॉपिक हम कर रहे थे, जहां पर हमने दो कंट्री के एग्जाम्पल्स लिए थे, बेल्जियम एंड श्रीलंका। बेल्जियम आपको पूरा एक्सप्लेन कर दिया गया था, श्रीलंका भी आपको एक्सप्लेन कर दिया गया था कि किस तरीके का कॉम्पोजिशन दोनों कंट्रीज़ के अंदर था। तो अब बात आती है पावर शेयरिंग की कि किस तरीके से पावर्स को शेयर किया गया था। यहाँ पर मेनली आपको श्रीलंका के बारे में बताया गया है। मेजोरिटेनिज्म इन श्रीलंका के नाम से आपका एक टॉपिक है। मेजोरिटिज्म का मीनिंग क्या होता है, यानी कि जो कम्युनिटी या जो ग्रुप ऑफ पीपल मेजॉरिटी में होता है, यानी श्रीलंका में कौन मेजॉरिटी में था, किसके हाथ में ज़्यादा पावर्स दी गई थी या किसके हाथ में ज़्यादा ऑटोमेटिकली पावर आ गई थी, तो उसके बारे में चैप्टर है। एंड ऑफ द चैप्टर आपको पता चलेगा कि पावर्स इक्वल शेयर ना होने की वजह से क्या-क्या प्रॉब्लम हुई थी। तो वेरी फर्स्ट पॉइंट आपका लिखा हुआ है गॉट इंडिपेंडेंस इन 1948, यानी कि आप जो श्रीलंका है उन, उसको इंडिपेंडेंस 1948 में मिल चुका था, यानी इंडिपेंडेंट नेशन बन गया था। बट क्या सभी लोगों के लिए वो इंडिपेंडेंस था, सभी वहाँ के रहने वाले सारी कम्युनिटीज़ के लिए वो एक इंडिपेंडेंस प्रूव हुई थी? ऐसा नहीं था, बिकॉज मेजॉरिटी में जो कम्युनिटी थी सिन्हाला मेजॉरिटी थे, हम पहले ही पढ़ चुके हैं। सिन्हाला एक लैंग्वेज थी जिसको बोलने वाले जो लोग थे वो वहाँ पे मेजॉरिटी में थे। 80% ऑफ द पीपल जो थे वो सिन्हाला से बिलोंग करते थे। बुद्धिज़्म रिलीजन सबसे ज़्यादा, यानी बुद्धिस्ट रिलीजन के जो लोग थे वो ज़्यादा सिन्हाला बोलते थे और वही लोग ज़्यादा इस कम्युनिटी के मेजर पार्ट बने हुए थे। तो सिन्हाला मेजर मेजॉरिटी कम्युनिटी वहाँ की थी। Most of the Sinhalese were Buddhist, यानी कि बहुत सारे जो लोग थे सिन्हालाज जो बोलते थे वो मेनली क्या थे, बुद्धिज्म रिलीजन को फॉलो करते थे। 1956 Sinhala language as a official language, इनकी पावर इतनी ज़्यादा थी, यानी कि गवर्नमेंट जॉब्स में भी इनको प्रेफर किया जाता था। जब गवर्नमेंट जॉब में ये लोग थे, लीडर्स भी इन्हीं के थे, तो आगे जो इनका लॉज बनते थे वो भी इन्हीं के अकॉर्डिंग बन रहे थे। तो इन्होंने क्या किया, सिन्हाला को एक ऑफिशियल लैंग्वेज डिफाइन कर दिया, यानी जो तमिल बोल रहे थे उन पे डोमिनेट कर रहे थे, उनकी लैंग्वेज को तो कोई प्रायोरिटी दी ही नहीं गई थी। तो सिन्हाला ने क्या किया, अपनी ही लैंग्वेज को एक ऑफिशियल लैंग्वेज डिक्लेयर कर दिया था। Favour in universities and government jobs, यानी कि ऑफिशियल लैंग्वेज भी उन्हीं की थी, 80% ऑफ द पॉपुलेशन उन्हीं का था, तो उनको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती थी यूनिवर्सिटीज़ में और गवर्नमेंट जॉब्स में। यानी कि पूरा का जो मान लीजिए एक अपने आप में डोमिनेटिंग पावर जो थी वो किन के हाथ में थी, वो सिन्हाला के हाथ में थी।
Then discrimination and no political rights, यानी कि uh, जो तमिल स्पीकिंग लोग थे उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था, उनके पास कोई पॉलिटिकल राइट्स नहीं बच रहे थे। पॉलिटिकल राइट्स बचेंगे कहाँ से, जब सारे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में सिन्हाला खुद बैठे थे तो कहाँ से पॉलिटिकल राइट उनके लिए बचेंगे। नेक्स्ट आता है Buddhism were given special protection in the constitution. Constitution में जो रूल्स बन रहे थे वहाँ पर अगर सपोर्ट चाहिए किसी रूल को बनने के लिए, किसी लॉ को बनने के लिए, तो पहले से ही गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में तो सिन्हाला थे, ऑटोमेटिक सपोर्ट उनको मिल ही जाएगा। तो बुद्धिज्म रिलीजन को भी कॉन्स्टिट्यूशन ने सपोर्ट किया था, यानी कि वहाँ पर इक्वालिटी नहीं थी, एक सेकुलर स्टेट वो नहीं था। जैसे कि हमारा इंडिया जो है एक सेकुलर स्टेट है, सारे रिलीजन को इक्वल ट्रीट करता है, तो श्रीलंका एक सेकुलर स्टेट नहीं था। फीलिंग ऑफ नेग्लिजेंस, जो तमिल स्पीकिंग लोग थे वो नेग्लिजेंस फील करने लगे, निगलेक्ट किए जा रहे थे, तो ऑफ कोर्स उनको नेग्लिजेंस फील होगा कि हमें तो इस देश का नागरिक समझा ही नहीं जाता है, एक प्रजातंत्र जिसे कहते हैं उस तरीके की फीलिंग उनके मन में आ रही थी। तो उन्होंने उस चीज़ से छुटकारा पाने के लिए सिन्हाला के अगेंस्ट स्ट्रगल शुरू कर दिया था, उनको सुप्रेस करना शुरू कर दिया था, उनके अगेंस्ट आवाज़ उठाना शुरू कर दिया था। इससे क्या था, एटी परसेंट ऑफ द लोग जो थे वो उन ट्वेंटी परसेंट को कहाँ जीतने देने वाले थे। तो जितना भी तमिल स्पीकिंग लोग थे उन्होंने क्या किया, अपने लोगों को इकट्ठा किया और सिन्हाला के खिलाफ क्या किया, लड़ाई झगड़े करने शुरू कर दिए। इन दोनों कम्युनिटीज़ के चलते हुए, यानी कि गवर्नमेंट पावर को अच्छे से शेयर नहीं कर पाई, तो नेशन अपनी पावर्स को अच्छे से शेयर नहीं कर पाया, और सिर्फ दो कम्युनिटी की वजह से, इंडिया में तो पता नहीं कितनी कम्युनिटीज़ हैं, कितनी लैंग्वेज बोली जाती हैं, और इन दो कम्युनिटीज़ की वजह से इनकी जो लड़ाई झगड़े थे वो एक सिविल वॉर में टर्न हो गई थी, जिसकी वजह से वहाँ पे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था, थाउजेंड्स ऑफ द पीपल मारे गए थे। नाइन्टीज़ एंड ट्वेंटीज़ दोनों में मिलकर ये इनका जो वॉर था वो चला था। 2004-5 तक इनकी ये जो कम्युनिटी थी इनका बैटल चलता रहा था। तो ये जो सारी चीज़ें थी श्रीलंका के बारे में, दो कम्युनिटी ने ही मतलब कि पूरे नेशन को कवर अप किया हुआ था, पूरे नेशन पे में जो भी चीज़ें हो रही थी जस्ट एक मेन कम्युनिटी जो सिन्हाला स्पीकिंग थे वही लोग कर रहे थे। तो यहाँ से ये चीज़ पता चलती है, ये मेन एग्जाम्पल इसीलिए लिया गया था कि पावर्स को अच्छे से शेयर नहीं किया गया। अगर पावर्स को अच्छे से शेयर किया गया होता, अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को डिवीज़न किया गया होता, तो जो रिजल्ट श्रीलंका को फेस करने पड़े थे वो रिजल्ट उन्हें फेस ना करने पड़ते। तो इसका मतलब ये सारा जो चैप्टर था आपका, आपको पावर शेयरिंग ना होने की वजह से जो एडवर्स इफेक्ट्स फेस करने पड़े थे नेशन को, वो एक्सप्लेन किया गया है। इसी के साथ आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट है।